देखिए गाईज यह हो गया बंद कर दिया दूसरा वरतन में निकाल के फिर में दिखाती है देखिए पीजा सर्च बनके रेडी है हेलो गाईज ओलकाम बैक टू माई चानिल दिपा की चिन में सबकर सागत है आज फिर आगए आप लोके साथ एक रेसिपी शायर करने और आज में बनाओंगी पीजा सर्च तो चलिए देख लिए पीजा सर्च में कैसे बनाते हैं तो देखिए गाईज में आगए चुले के प लुख 謝謝 काट ले की वालने के बाद इसको अजानी शाये घंट जाएगी और इसमें डालोंगों मैं लेसुन तो यह लेश़ण डाल दिया अभी समें पानी देदूंगी और इसको बॉल करना है देखिये मैं पानी देदिया इसको भी यूं कर दिया अर्यबिव दिखिए अ अभी इसको बॉल करना है जब तक ये नरूम नहीं होता है तक तक देखिए हो गया अभी इसको बंद कर दूँगे और इसको शिल्का भी अपने अपी हट गए बंद कर दिया और इसके पानी से उठा के रख लूँगे शारे टमाटर को देखिए इसको निकाल लिया प्लेट में जाली वेली प्लेट है अभी इसको ठंडा करके फिर मिलते हैं शारे टमाटर का शिल्का हटा के मिक्चार जार में ले लिया और इसको अभी पेश्ट बना लूँगे देखी इसका पेस्ट बनाएं ये कड़ाई ले लिए और ऐसे एक शन्नी लिया हूं बड़ा इसमें सांग के फिर मैं इसको पकाऊंगे पुरा टमाटर को मैं सांग लिया जितना पेस्ट होता अभी इसको मैं चालो कर दोंगे और इसको अभी पकाऊंगे नमक थोड़ा चा आरजी नमोटो दे रहे हैं आरजी नमोटो देने का ये कारण है इसमें श्वाद बहुत अच्छा है थोड़ी से लालमिस पाउडर और इतना बटर दे रहे हैं इसको ऐसे ही पकाऊंगे शुखाना है और ये बड़े उपर जोलता है इसको ढगड़क के पक पाणा पड़ते है इसको ऐसे चलाना पड़ते हैं एक तो नीचे लग सकता है और ये खुलने में बाहर निकाल आते हैं देखिए फोग आभी इसमें देदोंगी थोड़ी रेट चिली सुस और थोड़ी देदोंगी टमाटर चिली सुस ये देने में बहुत अच्छा स्वाद आते है इसलिए ये देते हूं में ये हो गए अभी इस पर जाए में थोड़ा चाक के देख चाकते है जे नमख और जैसे भी जो डाला हूं अगर थोड़ी बहुत कम लगे तो आभी डाल चकते हैं देखिए गाई ये हो गया बंद कर दिया दूसरा वरतन में निकाल के फिर में दिखाती देखिए पीजा स्वाज बनके रेडी है और ये पीजा स्वाज बनाने में बहुत श्वादिश लगता है पीजा खाने में अगर आप लोग को रेसिपी अच्छा लगता है तो हमारी चैनल कर सस्क्राइब कर दिजे लाइक कीजे और कमेंट पर बताए कैसे लगा है रेसिपी तो मिलते है कोई नई वीडियो के साथ तब तक के लिए सबको बाई बाई